महाराष्ट के पूर्व कमिशनर परंबीर सिंग ने अपनी चिट्टी में अनिल देश्मुक को लेकर जो खुलासक किया है उसके बाद से तो महाराष्ट की राशनीती में बहुत बड़ा भूचाला गया है वहीं अब इस मामले की गूँज संसद में भी देखने को मिल रही है दरसल केंद्रिय मंत्री प्रकाश जावडेकर ने अनिल देश्मुक के मुद्दे को उठाते भी कहा कि महाराष्ट में अनिल देश्मुक वसूली का काम कर रहे है और महाराष्ट सरकार में वसूली का खेल प्रकास जावडेकर ने कहा कि ऐसे मंत्रियों को सरकार में रहने का कोई हक नहीं है इसलिए अनिल देश्मुक को अपने पत से इस्तीफात दे दिना चाहिए इतना हिने जावडेकर ने कहा कि उत्व सरकार को भी अपने मुख्य मंत्री पत से इस्तीफात दिना चाहिए आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महराश्ट्र के पूर्व कमिशनर परंबीर सिंग ने 100 करोड रुपे की हर महीने वशूली करने की जो बात कही थी उससे अनिल देश्मुक और महराश्ट्र सरकार किनारा कर रही थी लेकिन अब ये मामला आग की तरह फैल चुका है और बीजेपी लगातार महराश्ट्र सरकार को घेरने में लगी है और सरकार सारा ठीक राप परंबीर सिंग पर फोड रही है ताकि वो इस मामले से खुद को बचा सके SPN 9 Newsroom की रिपोर्ट